आज मैं आपको सिखाऊंगी बहुत ही मज़ेदार इलाइची टी केक जो आपने इससे पहले किसी भी चैनल पर नहीं देखा होगा मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर को वनिला आइसस नहीं मिलता इसलिए मैं बहुत सारे विदाउट वनिला आइसस केक बना चुकी हूँ जिन में से ये भी एक केक है जिसमें किसी किसम का आइसस यूज नहीं होगा नैचरल आइसस लेंगे हम लाइची का और ये ओवन और वि अगर से आप मेरे चाइनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब किजी मेरे चाइनल और पेला आइकन दबाएं उसे दबाना जरूरी है ताके आपको मेरे न्यू वीडियो मिल सके इसके सबसे पहले हमें चाहिए ही टूटी फूटी यह आप्शनल है आपकी मर्जी है डाले या ना अगर से डाले तो 1 फूर कब डालिएगा और हम इस तरीके से काट लेंगे इसके बाद हमें चाहिए है इलाइची है दस इसके के अंदर इलाइची हैं जो हैं वो ताजी पीश के डालेंगे लाजमी और इसमें हम डाल देंगे चीनी एक टी स्पून तो चीनी के साथ मैंने पीशी ही तो इससे आईसस नहीं उड़ेगा और खुच्बू बहुत अच्छी आएगी अब चलते हैं नेक्स स्टेप पर तो इसके दिया में चाहिए ऑईल हाफ कप प्लस टूटे बिली स्पून इसके बाद दाल देंगे इसके अंदर दानदार चीनी हाफ कप दो अंडे और जो लाइजिय हमने पीसी ती बुदाल देंगे ब्लेंडर में केक बनाना बहुत असान है इसके अंदर चीनी पीसनी नहीं पड़ती और बहुत अच्छा केक फूलता है अब यह हम कम असकम दो मिनट ब्लेंड करेंगे दो मिनट हो गए है अब चलते हैं नेक्स स्टेप पे इसके तिया में चाहिए मैदा एक कप और बेकिंग पॉडर वन एना हाफ टी स्पून यानि देटी स्पून लाजमी चनी से चाहन के दालेंगे इंचाल लिए इसके बाद दाल देंगे इस पे तूटी फूटी नहीं के मिक्स कर लेंगे इसके बाद दाल देंगे इस पे बैटर को अब यहाँ पर हम जो है वह मिक्स्यार को बीट नहीं करेंगे सिर्फ फोल्ड करेंगे हलके हाथ से वरना केका बैटर खराब हो जाएगा यह यह के कपैटर हमारा रेडी हो गया है यह जो है और नहीं हमारा रेडी हो गया है इसके बाद हमेशे आइए मोल्ड, मोल्ड की मेजर्मिन्ट किस साइज का मैं यूज कर रही है वो मैंने स्क्रीन के लिख दी है अगर से मोल्ड ना हो आपके पास तो आप घर में से कोई भी ऐलमूनियम का बड़ा ले सकती है बस बड़ा देखकर लीजेगा बस बड़ा देखकर लीजेगा और अब चलते हैं बेख करने की तरफ तो सबसे पहले मैं आपको विदाउड ओवन बताऊंगी इसके लिए हमें चाहिए मूटा और बड़ा भगाऊना इसमें हम धक्कन को उल्टा करके रख देंगे इसमें रख देंगे केक को कवर कर देंगे स्टील के धक्कन से और दाल देंगे इसके उपर कपड़ा ताकि अंदर की गरा मेर बाहर ना निकले अब मैं आपको विदाउड ओवन बेकिंग की टाइमिंग बता दती हूँ तो इसके दिए हम एक मिनट मीडियम फ्लेम रखेंगे दर्मियानी आग रखेंगे और उसके बाद आग हलकी कर देंगे 25-30 मिनट के लिए किसी किसम का कोई प्रिहीट नहीं करेंगे तो 25-30 मिनट के अंदर इलाइची के एक बिल्कुल डेडी हो जाएगा विदाउड ओवन और अब मैं आपको इसकी ओवन की टाइमिंग बता देती हूँ सबसे पहले हम ओवन को प्रिहीट करेंगे 180 celsius पे 5 मिनट के लिए और उसके बाद बेक करेंगे 170 celsius पे 30-35 मिनट के लिए जब तक एक complete बेक नहीं हुजाता तब तक चेक कर लेते हैं देखिए हमारा इलाइची के एक बिल्कुल डेडी हो गया है स्टिक से चेक सेंटर से करिएगा देखिए बैटर नहीं आया है इलाइची के कमारा बिल्कुल डेडी हो गया है इससे निकाल लेते हैं निकालते हैं अहत्यात करिएगा पगोना बहुत गराम हो रहा होता है और अब हम इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे जब ये कम्प्लीट ठंडा हो जाएगा ये सर्फ परने के लिए बिल्कुल डेडी है ये इलाइची केक टी के साथ बहुत अच्छा लगता है एक दफ़ा जरूर ट्राइ करिएगा इस रेसिपी को बहुत मज़ेगा होता है ये झाल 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 देखें कितना सॉफ्ट बना है बिल्कुल ऐसी ही बनेगा अगर से आप स्टाइब बाइस टाइब रेसिपी को फॉल्ल करेंगी अगर से वीडियो अच्छी लगे तो इससे लाइक करें और सब्सक्राइब कीजिए मेरा चाइनल ताकि आप अईदा भी ऐसी कोई के नीजे रेसिपीस देख सकें थैंक्स फर वाचीं